नमस्कार, जय जोहार साथियों, मैं हूँ आप सभी के साथ निधि भारद्वाज। सीजी राउंडअप के इस खास एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। मेरे साथ है सहयोगी पूजा शर्मा। सीजी राउंडअप में हम आपके लिए लेकर आते हैं दिन भर की वो बड़ी खबरें जो आपके लिए जानना जरूरी है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। तो खबर है दोस्तों कि बहुत ही जल्द कांग्रेस की जो दूसरी लिस्ट है वो आ सकती है। छत्तीसगढ़ में अभी भी पांच सीटों पर पेच फंसा हुआ है। पांच सीटों पर कांग्रेस ने अपने प्रत्याशियों का ऐलान नहीं किया है और ये माना जा रहा है कि कल यानी कि 15 मार्च को कांग्रेस बाकी बचे हुई पांच सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर सकती है। अब इन सीटों पर प्रत्याशी कौन हो सकता है और कहां पर पेच फंस रहा है, इस पर हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। बिलासपुर से विष्णु यादव का नाम सामने आ रहा है। पहले कहा जा रहा था कि शायद टी एस सिंहदेव को इस सीट से लड़ाया जा सकता है, लेकिन टी एस सिंहदेव ने साफ-साफ इनकार कर दिया है और अब जो फाइनल नाम एक तरीके से जो सामने निकल कर आ रहा है वो विष्णु यादव पर है। अब देखने वाली बात होगी कि कल इस पर मुहर लगती है या नहीं। अब मैं उन दो सीटों के बारे में बात करूंगी जहां पर सबसे ज्यादा पेच फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। एक है सरगुजा सीट, जहां पर अमरजीत भगत जो कि पूर्व मंत्री रहे हैं और प्रेम साय सिंह टेकाम, ये भी पूर्व शिक्षा मंत्री रह चुके हैं। इन दोनों नामों पर कहा जा रहा है कि पेच फंसा हुआ है। इन दोनों में से कोई एक उम्मीदवार जो है वो सरगुजा लोकसभा सीट से कांग्रेस अपना बना सकती है। दूसरी सीट को लेकर लगातार बहुत दिनों से चर्चा चल रही है, ये है बस्तर की सीट। ऐसी सीट जहां पर कांग्रेस ने अपनी साख बचाई थी। दीपक बैज यहां पर 2019 में चुनाव जीत कर आए थे, मौजूदा सांसद है दीपक बैज और साथ ही प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष भी हैं। लेकिन कवासी लखमा ने भी अपने बेटे के लिए सीट से टिकट मांग लिया है। ऐसे में जो दुविधा है कांग्रेस के मन में वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है कि आखिर लखमा के बेटे को टिकट दें या फिर मौजूदा सांसद और पीसीसी चीफ दीपक बैज को टिकट दिया जाए। हालांकि पीसीसी चीफ दीपक बैज ने तो पहले कहा था कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगे, उसके बाद उन्होंने कहा कि आला कमान जो कहेगा मैं वैसा करूंगा। अब जब बात बहुत आगे पहुंच चुकी है, लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान भी बहुत जल्द होने वाला है, ऐसे में ये खबरें निकलकर सामने आ रही है कि दीपक बैज को कांकेर लोकसभा सीट के साथ एडजस्ट किया जा सकता है और बस्तर लोकसभा सीट से कवासी लखमा या फिर उनके बेटे हरीश लखमा को कांग्रेस पार्टी टिकट दे सकती है। अब ये देखने वाली बात होगी कि कल जब कांग्रेस की लिस्ट आएगी तो किस नाम पर मुहर लगती है। लेकिन दीपक बैज ने लोकसभा चुनाव लड़ने को लेकर क्या कुछ कहा, इसे लेकर पूजा आपको ज्यादा विस्तार से जानकारी देंगी।
बिल्कुल निधि, आज पत्रकारों से जब उन्होंने चर्चा की दीपक बैज ने, तो सबसे पहले सवाल जाहिर तौर पर यही उठा पत्रकारों की ओर से कि पांच सीटों में अभी तक नाम डिक्लेयर नहीं किए हैं कांग्रेस की ओर से, कहाँ पेच फंस रहा है?
हम्म।
तो जो सबसे ज्यादा पेच फंसने की बात जैसा कि आप बता चुकी हैं बस्तर सीट से है और इस बार पार्टी के बीच इस सीट को लेकर काफी उठापटक की स्थिति देखने को मिल रही है। लेकिन इस बार बहुत ही शांत लहजे में जो है दीपक बैज ने ये कहा है कि छह सीटों पर भी नए चेहरे उतारे हैं पार्टी ने। उन्होंने कंपेयर किया बीजेपी से और ये कहा कि बीजेपी ने भी नए और पुराने चेहरों का मिश्रण किया है तो कांग्रेस क्यों नहीं कर सकती। तो जैसे हमारे जो छह नामों का डिक्लेरेशन हुआ है उसमें भी नए और पुराने चेहरे हैं, उसमें उसी तरह जो पांच सीट आने वाले हैं, पांच उम्मीदवारों के नाम आने वाले हैं पांच सीटों पर, उसमें भी नए चेहरे मैदान में उतरेंगे। यानी कि एक तौर से उनके इस बयान से ये समझा जा रहा है कि बस्तर लोकसभा सीट से इस बार दीपक बैज शायद चुनाव ना लड़े, क्योंकि कवासी लखमा कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं, मंत्री रह चुके हैं और उन्होंने यहां से अपने बेटे के लिए टिकट मांग दिया है। और जिस तरह से दीपक बैज ने इशारा किया नए चेहरे पर, तो वो नया चेहरा हरीश कवासी के रूप में देखा जा सकता है, जो कवासी लखमा के बेटे हैं। ऐसे में अब ये माना जा रहा है कि दीपक बैज को कांकेर लोकसभा सीट से पार्टी मैदान में उतार सकती है और अगर ऐसा होता है तो मोहन मरकाम का नाम कट जाता है, पीसीसी चीफ वो भी रह चुके हैं। तो ये जो खींचतान है, पार्टी किसी भी तरह से कोई निर्णय नहीं ले पा रही है इन सीटों को लेकर, क्योंकि कहीं ना कहीं कांग्रेस का हम अब तक का जो देखते आ रहे हैं उनकी, जैसे ही अगर किसी एक का टिकट कटता है तो अंतःकलह बिल्कुल फूट पड़ता है। तो ऐसे में पार्टी के पास दो बड़ी चुनौतियां, एक तो इन दोनों नामों पर ऐसे चेहरों को मैदान में उतारना, खासकर तब और ज्यादा जब बस्तर सीट पर कांग्रेस काबिज है, तो दोबारा इस सीट से जीत उन्हें कौन सा चेहरा दिला पाएगा, इस पर अभी मंथन का दौर चल रहा है कांग्रेस में।
हम्म। हम्म।
और दूसरी स्थिति ये कि अगर इन दो नामों को, जैसे कि हरीश कवासी को वहां से मैदान में उतारती है पार्टी और अगर कांकेर में दीपक बैज को शिफ्ट किया जाता है, तो मोहन मरकाम जैसे दिग्गज जो नेता है कांग्रेस के, उनके लिए पार्टी क्या रणनीति अपनाएगी, और अगर ऐसा है तो कहीं फिर से फूट ना पड़ जाए तो उनको मनाना कैसे है। इसी तरह से मंथन अभी कांग्रेस कर रही है और बहुत जल्द टिकट आ सकता है। जैसा कि निधि ने कहा, कल तक टिकट आने की संभावना है, हालांकि कोई खास एक डेट उनकी ओर से जारी नहीं किया गया है। निधि,
ये तो वैसे कयास है, लेकिन जो पहली लिस्ट जारी हुई थी उसमें हमने देखा कैसे दिग्गजों पर कांग्रेस ने दाव खेला। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल राजनांदगांव लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे हैं और बीजेपी इसे लेकर लगातार हमलावर रही है। और हाल ही में डिप्टी सीएम विजय शर्मा जब राजनांदगांव पहुंचे, उन्होंने एक बार फिर से भूपेश बघेल पर तीखा प्रहार किया और पूछा कि भैया लोकसभा सीट राजनांदगांव की जो है वो यहाँ, यहाँ से आप क्यों चुनाव लड़ रहे हैं, दुर्ग से आप विधायक हैं, आप पूर्व सीएम रह चुके हैं, आपका निर्वाचन क्षेत्र दुर्ग है, तो दुर्ग से भागकर राजनांदगांव क्यों आ रहे हैं? ये आपको यहाँ पर इनका बयान सुना देते हैं।
उनके लिए
वो, वो दुर्ग से क्यों भाग कर आए हैं? दुर्ग से क्यों भाग कर आए हैं? मैं पूछना चाहूँ, पूरी जनता पूछना चाहती है, दुर्ग से क्यों भागे आप? आप वहां विधायक हैं, फिर आप क्या कर, क्या चाहते हैं? अगर आप वहां विधायक हैं और आपको वहां रहना चाहिए था, आप वहां से भाग कर क्यों आए?
क्या क्या कहना, संदेश क्या देना चाहते हैं? संदेश क्या, जिम्मेवार व्यक्ति हैं, मुख्यमंत्री रहे हैं सूबे के, ऐसा किया जाता है। आप खुद सोचें इस बात को।
तो ये था विजय शर्मा का बयान। अब विजय शर्मा के बयान पर पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल का भी पलटवार सामने आया। भूपेश बघेल ने आ, कहा कि दुर्ग से मेरा छोटा भाई चुनाव लड़ रहा है और जैसा कि कार्यकर्ताओं ने कहा था, जो जैसा कार्यकर्ता चाहते हैं, जैसी उनकी डिमांड है, उस डिमांड के आधार पर मैं इस सीट से लोकसभा चुनाव लड़ रहा हूं। चलिए आपको भूपेश बघेल का भी ये बयान सुना देते हैं।
वहाँ मेरा छोटा भाई राजेंद्र साहू लड़ रहा है और मुख्यमंत्री रहे हुए व्यक्ति के लिए अलग अलग जगह डिमांड आती है। तो यहाँ के सभी कांग्रेस जनों ने प्रस्ताव पारित किया और सभी विधायकों ने, जो प्रत्याशी थे, सब लोगों ने कहा कि नांदगांव लोकसभा से भूपेश बघेल को लड़ाया जाए और ये प्रस्ताव अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने मान लिया और उन्होंने मुझे यहाँ भेजा है। तो यहाँ के साथियों की डिमांड पर ही मुझे यहाँ भेजा गया है।
मौजूदा सांसद कह रहे हैं कि भूपेश बघेल जी आ जाए, चाहे राहुल गांधी भी जी भी आ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसा कहना है मौजूदा सांसद का।
अब वो जो कह रहे हैं वो कहने दीजिए, वो अपनी अपनी बात कर रहे हैं, हम लोग अपनी बात कर रहे हैं।
तो भूपेश बघेल ने जो दुर्ग से प्रत्याशी हैं उन्हें अपना छोटा भाई बताया है। अब कौन है वो दुर्ग से प्रत्याशी, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको यहाँ पर पूजा देंगी।
जिस छोटे भाई का जिक्र भूपेश बघेल ने किया है निधि, वो कोई और नहीं राजेंद्र साहू हैं। इनके ऊपर पार्टी ने इतना ज्यादा भरोसा जताया कि पूर्व गृह मंत्री रह चुके ताम्रध्वज साहू की सीट बदल दी गई, उन्हें महासमुंद शिफ्ट कर दिया गया। और मैं राजेंद्र साहू के बारे में आपको बताते चलूं तो इन्होंने मोतीलाल वोरा, जो कांग्रेस के कद्दावर दिग्गज नेता माने जाते हैं, उनका पुतला दहन किया था। उस वक्त ये चर्चा में आए थे। उसके बाद इन्होंने पार्टी से बगावत कर निर्दलीय चुनाव भी लड़ा, विधानसभा चुनाव। विधानसभा चुनाव में इन्हें हार मिली, लेकिन उस दौरान कांग्रेस के जो प्रत्याशी थे उन्हें भी हार मिली। ऐसे में राजेंद्र साहू पर कांग्रेस के प्रत्याशी के हार का भी आरोप लगा और अब फिर जाकर उन्होंने साल 2018 में वापस कांग्रेस में वापसी की और लगातार 2018 और 2023 के विधानसभा क्षेत्र पाटन में ये प्रभारी बने गए हैं और पार्टी ने उन पर भरोसा जताया और सीधे लोकसभा का उम्मीदवार बना दिया। लेकिन जैसे ही ये टिकट उनको मिला है तब से उनके ऊपर फिर से ये आरोप लगने लग गए हैं कि इन्होंने पार्टी से बगावत की थी, इन्होंने दिग्गज नेता का पुतला जलाया था। ऐसे में कांग्रेस का इन पर भरोसा कितना कारगर साबित होता है ये आने वाला वक्त ही बताएगा। निधि।
वाकई कांग्रेस का कहना है कि वो इस बार जो है वो अपना इतिहास बदलेगी और ज्यादा से ज्यादा सीटें जीत कर आएगी। हाल ही में कांग्रेस ने महिलाओं पर बड़ा दाव खेलते हुए एक बड़ा ऐलान कर दिया है। जो गरीब महिलाएं हैं, अगर कांग्रेस की सरकार बनती है, यानी कि इंडिया गठबंधन की सरकार बनती है, तो सालाना दस, माफ कीजिएगा, एक लाख रुपए गरीब महिलाओं को दिया जाएगा। अब ये दाव कांग्रेस का कितना मास्टर स्ट्रोक साबित होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन फिलहाल सीजी राउंडअप में इतना ही। मुझे और मेरे सहयोगी पूजा शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।